हेलो फ्रेंट्स वेलकम है आप सभी का इंग्यान इंग्लिस लिट्रेचर जैसे कि हम पढ़ वाइस नीरत सी चौधरी आज के स्लासन में हम पढ़ने वाले हैं नीरत सी चौधरी बाइग्राफी लिट्री बर वर्क इनका एजूकेशन और इनके अचीवमेंट्स और वेरी वर इंग्रिस लिट्रेचर के तहते के विएस टीजी टी पीजी टी डी डी एससवी स्टेट लेवल के जो भी अमारे एक्जामनेशन है जहां से आपका इंडियन इंग्रिस लिट्रेचर यदि आपके इस लेबस में है तो नीरत सी चौधरी इंपोर्टेंट हो जाते है उस लि इंग्लिस लिट्रेचर के तहां तो यह इंग्लिस में लिखते है उसकी अत्रिक्त फ्रेंट यह जैसे कि इनका जन्म हुआता पस्चिम बंगाल में तो यह बांगला भाशा में भी लिखते है तो यह दो भाशा में लिखते हैं इंग्लिस अंड बांगला और इनकी जो मृत तो है एक अगस्त 1999 को हुई थी पाला हक नंदी एंड सोनी बरार चिट्टी नाम से लिखा करते थे शिख्चा की बात करें इन्होंने University of Calcutta से graduation किया है और same University में इनोंने PG में admission लिया था बट इनोंने अपने MA final के examination नहीं दिये थे और इनका MA complete नहीं हो पाये था PG इनका completed नहीं है University of Calcutta से इनोंने graduation किया है Highly influenced by his father उपेंद्र नारायन चौधरी यह अपने पिता उपेंद्र नारायन चौधरी से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और इनकी जो mother थी वो इन्हें Shakespeare के स्टोरी सुनाया करती थी जिसकी वज़ाए से बच्पन से इनका रोजहान लेखन की तरफ बढ़ा जब इनका education complete हुई इन्होंने कुछ समय के लिए इंडियन आर्मी में एक clerk के रूप में accountant department में भी काम किया था और friends इसकी अतिरिक्त इन्होंने नेता जी सुबास चंदर बोष के जो भाई थे शरत चंदर बोष ठीक है फिर शरत चंदर जो बोष है उनके secretary के रूप में चार वर्स इन्होंने कार किया था ठीक है तो इनके बार में यह अलग से कुछ important point है literature के अतिरिक्त कि इन्होंने इंडियन आर्मी में clerk के रूप में काम किया शरत चंदर बोष के secretary के रूप में काम किया और all India radio के लेव इन्होंने कुछ समय के लिए काम किया था फिर इन्होंने finally लेखन को अपनाया as a carrier इन्होंने writing को अपना लिया इनकी रचनाओं की बात कर लेते हैं तो इनके work है 1951 में जो आये था इनका 1951 में आये था इनका work the autobiography of an unknown Indian जे इनकी पहली रचनाओं ठीक है पहली book है कब आये थी 1951 में आये थी the autobiography of an unknown Indian उसकी बात 1959 में आये था इनका passage to England ठीक है passage to England इन्होंने लिखा था ये 1959 में publish हुआ था इसके पहले फ्रेंट्स 1955 में ये इन्होंने इंग्लेंड का विजिट किया था तो 1955 के चार साल वा जानी कि 1959 में उने ये रचना लिखी 1965 में इन्होंने लिखा था continent of circumference देखी ये जो इनकी रचना है इस work के लिए इनको दफ कूपर मेमोरियल प्राइज से नवाजा किया था आगा दा दा कॉंटिनेंट ओफ सर्क रचना के लिए इनको मिला था दफ कूपर मेमोरियल प्राइज 1967 में इनकी रचना आए थी तह इंट इंटलेक्च्वल सारी रचना है पहली इंपोर्टेंट हो जाती है 1951 में आए थी और पैसेज टु इंग्लेंड वेरी वेरी पढ़ चुके हैं खुश्वन सिंग वो इनके फ्रेंट थे ठीक है फ्रेंट उसके बात इनके और भी जो रचनाए है 1971 में आई थी टो लिव और नॉट टो लिव 1974 में स्कॉलर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी देखिए ये बायग्राफी है और बायग्राफी किस की ऊपर लिखिए इनोंने फ्रेडरिक मैक्स मुलर के ऊपर लिखिए ठीक है फ्रेडरिक मैक्स मुलर की बायग्राफी इनोंने लिखिए जिसका नाम है स्कॉलर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी और ये इंपोर्टेंट इसलिए है फ्रेंट्स दा स्कॉलर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी क्योंकि मैक्समुलर की नेक्स्ट इनका जो रचना है 1975 में स्क्लाइव आफ इंडिया 1906 में कल्चर इन दा वैनेटी बैग 1979 में हिंदुईज्म 1987 बाइंड ग्रेट मोनार्क 1997 थ्री होर्समेन अफ दा न्यू एपोकेलिप्स collection of pre-published essay इनके aça का कलेक्षन भी है the east is east and west is west एंड दूसरा है why I mourn of England ये इनके aça कलेक्षन है magazines related इनके questions है magazines की इनके आर्टीकल पबलिश हुए या फिर उन्होंने खुद कौन सी मैगजीन की स्थापना करी तो वो हम देख लेते हैं कौन-कौन से हैं वो फर्स्ट आर्टिकल जो इनका प्यार हुआ था modern review नामक English magazine में इनका आया था इनका पहला आर्टिकल ठीक है किस magazine में आया था यहीं से हमारे कोशन बनेंगे अच्छे से आप मलकुल यहीं से कोशन वाले हैं वहीं से हमने अपने पॉइंट्स रखे हैं कुछ extra काहनी किस्तों की बात नहीं है अचीवमेंट्स की बात कर लेते हैं 1975 में इनको साहिट एकेडमी अवर्ड मिलाता किस रचना के लिए अभी मैंने आपको पहले ही बता दिया इस्कॉलर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी ठीक है बाइग्राफी है किसकी मैक्समोलर की 1990 में इनको अक्सफोर्ड यूनिवर्स्टी ने डीलिट के ऑनोरेरी उपादी दीती कब दीती 1990 में 1992 में यू उपादी मिली थी कमांडर ऑफ दा ओर्डर ऑफ दा ब्रिटिश एंपायर और इनको ये दाड़ाफ कूपर मेमोरिल प्राइज भी मिलाता जैसे कि मैं आपको पहले बता चुक्यूं किस रचना के लिए मिलाता इनको दाड़ाफ कूपर प्राइज दा कॉंडिनेंट ऑ रूप में काम किया और है हैं री आमिमिया भॉर्श रूप में काम किया और यह अपने जो लेखन Users से और ब्रूर्व से हिए काफी प्रभावित थे ठीके फिंडस तो इतनी बाते किस वारे में नीदकूह बारे में полез इंपॉर्टेंन्न पॉइंट सारे घ्रूट किया मैं इसमें तो बस वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक्यू सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज सब्सक्राइब मैं चैनल और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो भी आप ग्रुप्स में जुड़े हवाँ शेयर करें और अच्छे से त्यार करें एक्स